हाँ जी, तो कल हम लोगों ने पढ़ा था नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन, और ये डायग्राम मैंने कल आपको सिखाया था। टेंथ की बात यह है कि आप नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन को कहाँ से कहानी को शुरुआत करेंगे, कहानी को शुरुआत करेंगे क्योंकि non cyclic photophosphorylation is the way of light reaction. तो आप कहानी स्टार्ट करेंगे सोलर लाइट से, और solar light is a polychromatic light जिसके पास वेवलेंथ 400 से 700 वाले सभी वेवलेंथ वाली लाइट है, नैनोमीटर वाली लाइट है, और वो लाइट फोटो सिस्टम 2 पे भी गिरी है <coughs> और 1 पे भी गिरी है। फोटो सिस्टम 2 जो 2 है, फोटो सिस्टम 2 वो 400 से लेके 680 तक के सभी लाइट को ऑब्जर्व कर सकता है। हाँ, मैक्सिमम पीक वो दिखाता है 680 पे। और ऐसे ही फोटो सिस्टम 1 680 से 700 के बीच के सभी लाइट को ऑब्जर्व कर सकता है, पीक दिखाता है 700 पे। इसका मतलब at a time full light गिर रही है 2 पे भी और 1 पे भी, लेकिन 400 से 680 वाले के बीच का लाइट को लेके फोटो सिस्टम 2 एक्टिवेट होता है और छह से अस्सी से लेके 700 वाले लाइट को लेके फोटो सिस्टम 1 एक्टिवेट होता है। एक्टिवेट होने का मतलब क्या है कि वहां के रिएक्शन सेंटर से मैग्नीशियम से 2 इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए ये लाइट जो है सफिशियंट होती है। यहाँ से 2 इलेक्ट्रॉन निकल गई और यहाँ से भी 2 इलेक्ट्रॉन निकल गई इस सोलर लाइट से। यहाँ फोटो सिस्टम 1 के दो रिएक्शन सेंटर से इलेक्ट्रॉन निकली है, उसका प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है एक फेरोडॉक्सिन, और एक खास प्रकार का फेरोडॉक्सिन जिसका नाम हमने क्या रखा है F R S, ferredoxin reducing substance. फिर वहां से इलेक्ट्रॉन निकली और चला गया अगला फेरोडॉक्सिन को जिसका नाम है आयरन सल्फर प्रोटीन, और 2 इलेक्ट्रॉन चला गया वहां। और अब क्या हुआ, <coughs> यहाँ पर जुड़ा हुआ था क्या, N A D P, F D N A D P reductase, और ये F D N A D P reductase, F D N A D P reductase thylakoid membrane से जुड़ा होता है टुवर्ड्स द स्ट्रोमा, और उसी के प्रेजेंस में दो प्रोटॉन, दो प्रोटॉन स्ट्रोमा से ले लिया गया और 2 इलेक्ट्रॉन इस आयरन सल्फर प्रोटीन से ले लिया गया, आयरन सल्फर प्रोटीन से ले लिया गया 2 इलेक्ट्रॉन, और फाइनली एक एन ए डी पी, एक एन ए डी पी जो स्ट्रोमा में मौजूद था पहले से वो कन्वर्ट हो गया एक N A D P H two, जिसको अब आप बोलेंगे रिड्यूसिंग पावर NADPH2। Finally जो फ्री इलेक्ट्रॉन यहां से निकला था फोटो सिस्टम किसका, 1 का, वही इलेक्ट्रॉन फाइनली NADPH2 के पास गया है। अभी तो आपको देख के ऐसा ही लग रहा है और लगना भी चाहिए, मगर इसका जो है, अच्छा तो इस दौरान इस पे इलेक्ट्रॉन के डेफिशिएंसी क्रिएट हो गई किस पे, फोटो सिस्टम 1 पे, तो उसको इलेक्ट्रॉन कहां से मिलेगा, तो इसको सीखो। जो फोटो सिस्टम 2 से इलेक्ट्रॉन निकला है वो इलेक्ट्रॉन को पहली बार कौन एक्सेप्ट करेगा, उसका primary electron acceptor, real primary electron acceptor pheophytin. क्या होता है फियोफाइटिन, पढ़ाया जा चुका है। देन वो 2 इलेक्ट्रॉन चला जाता है प्लास्टोक्विनोन को, और प्लास्टोक्विनोन उसी फ्री इलेक्ट्रॉन के एनर्जी को यूटिलाइज करके स्ट्रोमा से प्रोटॉन खींच लेता है। क्यों खींच लेता है, मैंने आपको बताया। स्ट्रोमा में।
एच प्लस की कंसंट्रेशन लो होती है। अच्छा, अगर स्ट्रोमा में एच प्लस की कंसंट्रेशन लो होती है तो पीएच हाई होती है, और ल्यूमेन में एच प्लस की कंसंट्रेशन ज्यादा होती है तो पीएच लो होती है। ये बात आपको नोट्स में भी लिखा मिला होगा, ठीक है। तो उधर से खींच लेता है और हम्म, ठीक है, अब लैग नहीं करेगा। अरे मुझे पता है लैग क्या होगा बीच में, इसलिए तो मैं रुक गया। हाँ, तो <clears throat> पी क्यू एच टू बना कहाँ, प्लास्टोक्विनोन बना, पी क्यू एच टू बना। और ये P Q H two flip flop moment show करके किधर आ गया, इस थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में ल्यूमेन की साइड आ गया। कौन, पी क्यू एच टू मतलब प्लास्टोक्विनॉल। और अब ये प्लास्टोक्विनॉल ने दो इलेक्ट्रॉन दे दिया किसको, साइटोक्रोम बी सिक्स को। उसने दिया किसको, साइटोक्रोम बी एफ को। मतलब ओवरऑल यहाँ क्या हुआ है, cytochrome B six F complex है, तो दो इलेक्ट्रॉन उस कॉम्प्लेक्स को चला गया फाइनली। और इस पी क्यू एच टू ने दो प्रोटॉन कहाँ डाल दिया, एस्ट्रो सॉरी ल्यूमेन में डाल दिया। फाइनली प्लास्टोक्विनोन ने दो प्रोटॉन लेके ल्यूमेन में डाल दिया। अब वो इलेक्ट्रॉन उसके पास भी नहीं रहेगा, cytochrome B six F complex के पास भी नहीं रहेगा। वो इलेक्ट्रॉन किसको जाएगा, प्लास्टोसाइनिन को, जो एक प्रकार का मोबाइल इलेक्ट्रॉन कैरियर है, जबकि प्लास्टोक्विनोन मोबाइल हाइड्रोजन कैरियर था। प्लास्टोसाइनिन फ्लिप फ्लॉप मोड से करके आएगा कहाँ, किसके पास, इस फोटो सिस्टम वन के पास, और दो इलेक्ट्रॉन दे देगा उसको। तो जो फोटो सिस्टम वन पे सोलर लाइट गिरने से जो इलेक्ट्रॉन का एक्साइटेशन होने से जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी हुई थी, वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी फुलफिल हो चुकी है। मगर इस फोटो सिस्टम टू से जो इलेक्ट्रॉन का एक्साइटेशन हुआ था, उसकी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी भी फुलफिल नहीं हुई है। तो उसकी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी कैसे फुलफिल होगी, इस पे आज हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। हालाँकि कल भी डिस्कशन हुआ था, आज थोड़ी और बातें करेंगे कि उस पे <coughs> कैसे ये पता चला कि उस फोटो सिस्टम टू की ही प्रेजेंस में वाटर का Oxidation होता है, वन की प्रेजेंस में नहीं होता है। ये कैसे आप साबित कर रहे हैं कि टू ही वाटर का Oxidation करता है, फोटो सिस्टम टू ही करता है। और दूसरा ये बात आप कैसे साबित कर रहे हैं कि वाटर का ब्रेकडाउन Photolysis है। इस बात को प्रूव करने के लिए सबसे पहले रॉबर्ट हिल्स ने आया, रॉबर्ट हिल्स साइंटिस्ट आए, उन्होंने स्टेलेरिया प्लांट को लेकर उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और उस एक्सपेरिमेंट का भी हम जिक्र करेंगे आपके सामने। तो पहले इस पूरी कंसेप्ट को इसलिए मैं रिवाइज करा रहा हूँ, ठीक है। तो अब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी कहाँ क्रिएट हो चुकी है, फोटो सिस्टम टू पर, उसमें भी कहाँ, रिएक्शन सेंटर पे। तो रिएक्शन सेंटर पे अभी दो इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है, और अब सोलर लाइट गिरने से उससे दो, दो इलेक्ट्रॉन के अलावा वो उसमें मैग्नीशियम निकालेगा नहीं, वो हाईएस्ट Oxidation स्टेट में पहुँच गया है। इवन वो उस दो इलेक्ट्रॉन को जो निकाला है उसको फुलफिल करने का प्रयास करेगा, तो उसको बगल में कौन मिलेगा, ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स, जो उसके एंटीना मॉलिक्यूल के कैरोटीनाइड पिगमेंट के साथ एसोसिएटेड है, ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स ओईसी। ये एक प्रकार का कंजुगेटेड प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है और इसमें तीन मिनरल होते हैं, एक होता है एमएन, एक होता है सीएल, एक होता है कैल्शियम।
तो इसलिए पूछा जाता है कि वाटर के Photolysis में कौन सा मिनरल ज़रूरी है? तो मैं ट्रिक बता रहा हूँ। कल का, कल मतलब क्लोरीन, का मतलब कैल्शियम, कल का मन, मन मतलब मन, मन। जब से आप ज, ज, आप सोचते हैं ना कि कल से हम काम करेंगे, काम करेंगे, तो मन होना ज़रूरी है। कल का मन भी हो तब आप कल से काम करेंगे, समझ रहे? Photolysis होगा तब जाके पूरा रिएक्शन होगा, तो उसके लिए चलता रहेगा, तो इसके लिए मन होना ज़रूरी है। तो वे मैं ट्रिक बताया, कल का मन ज़रूरी है, ठीक है। अच्छा, आपको मैं एक और भी बताता हूँ, अगर ऑप्शन में हो कि वाटर के Photolysis के लिए कौन सा मिनरल ज़रूरी है, ऑप्शन में हो एम एन, सी एल और सी ए, आंसर तीनों जाएगा, मगर एक चूज़ करना पड़े तो क्या चूज़ करोगे? एक चूज़ करना पड़े तो क्या चूज़ करोगे? कोई बच्चा बताओ। एम एन, चलो ठीक है, आपने कहा एम एन, आपने कहा एम एन यूज़ करोगे, क्यों, क्यों चूज़ करोगे एम एन?
एम एन
चलो बताओ। अगला सवाल है मेरा, आप एक चूज़ एम एन ही क्यों करोगे? हम्म बताओ, आप चूज़ एम एन ही क्यों करोगे? हाँ बोलो।
सर क्योंकि जब जब सन का रेडिएशन पड़ रहा था मैग्नीज से जो इलेक्ट्रॉन वहाँ से स्टार्ट हो रहा था तो वहाँ से पूरा रिएक्शन
मैग्नीज से या मैग्नीशियम से?
मैग्नीशियम से मतलब।
अच्छा हाँ ठीक है।
सर वहाँ से जो एक इलेक्ट्रॉन निकला फिर दूसरा इलेक्ट्रॉन निकला फिर उसके बाद इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल हो गया था।
हम्म तो मेन आंसर क्यों जा रहा है? ये, आप जो बोल रहे हैं वो तो मैग्नीशियम से इलेक्ट्रॉन निकला जो क्लोरोफिल से के रिएक्शन सेंटर पर था, वो तो मैग्नीशियम से निकला, उस पर प्लस टू चार्ज आया ना, और वो ले लेगा दो इलेक्ट्रॉन किससे?
यस सर
<coughs> वो दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा इस ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स से, और इस ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स में तीनों मिनरल मिलके ओवरऑल ये दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कराने का काम एक सीरीज़ वे में करते हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि तीनों ही आंसर होगा क्योंकि तीनों सीरीज़ वे में करते हैं। फिर भी एक चूज़ करना पड़े तो एम एन ही आप क्यों चूज़ करते हो, मुझे ये बताओ ना आप। अब मैं बताऊँ क्यों चूज़ करते हो? क्योंकि आपके मास्टर ने यही बोला था कि एम एन को चूज़ करना है, है कि नहीं? आपके मास्टर ने बोला था एम एन ही चूज़ करना है, ऐसा होता है, विधि का विधान है। लेकिन मैं पूछ रहा हूँ एम एन ही क्यों चूज़ करोगे? चलो कोई नहीं, मैं हाँ मैं आपको रीजन बता रहा हूँ।
नहीं पता सर।
इन तीनों में से कौन डी ब्लॉक का है मुझे बताओ? एम एन, सी एल और सी ए में से कौन डी ब्लॉक का है?
एम एन डी ब्लॉक का है सर।
अच्छा एम एन डी ब्लॉक का है। चलो अब मुझे बताओ कि इसमें सी ए और सी एल किस ब्लॉक का है?
P block.
Calcium P block का
नहीं वो तो अल्कली अर्थ मेटल है।
है। हाँ तो वो पी ब्लॉक का है।
नहीं।
किस ब्लॉक का है?
सीएल है ना।
सीएल हाँ CL P block.
Alkali earth alkaline earth metal का है कैल्शियम।
एस ब्लॉक बोलो ना एस ब्लॉक कैल्शियम ठीक है? अब मुझे बता पी ब्लॉक एस ब्लॉक और डी ब्लॉक में किसके ब्लॉक के एटम का Oxidation स्टेट वेरिएबल होता है?
डी ब्लॉक का।
डी ब्लॉक का। अब मुझे बताइए दोनों में से डी ब्लॉक को कौन ब्लॉक बिलोंग कर रहा है?
एम एन
एम एन तो जब कल को मैग्नीशियम पे प्लस एक चार्ज होगा तो भी इलेक्ट्रॉन देना चाहेगा, जब प्लस टू होगा तो भी इलेक्ट्रॉन देना चाहेगा, यानी कि variable oxidation variable oxidation state दिखाते हुए इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी इन तीनों में किसके पास है?
एम एन के पास।
That's why Mn is best option. कहीं भी पढ़ लो, समझने तो इधर ही आओगे, समझना है तो इधर ही आओगे, उधर से फिर इधर ही आओगे, उधर उल्टी करोगे, उधर मुँह मारोगे, इधर करोगे, उधर करो, फिर इधर ही पहुंचोगे लास्ट में। कंसेप्ट लेना होगा तो इधर ही आओगे फिर। That's why Mn is the best option. तो कह रहे हैं फिर तीनों को क्यों मारते हैं? तीनों रहता है तो ऑल ऑफ द रहेगा तो ऑल ऑफ द क्यों मारेंगे? मैं फिर कह रहा हूँ कि जब आप हायर क्लासेस में अगर बोटनी लगा के स्टडी करोगे तो केवल एमएन नहीं देता है। ये बात सच है कि मैग्नीशियम प्लस टू को डायरेक्ट एमएन देता है, फिर सीरीज में सीएल और कैल्शियम ये दोनों भी रोल प्ले करते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर में, एक पूरा मैकेनिज्म है। तो तीनों रोल प्ले करते हैं, तीनों का एक सीरीज में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर मैकेनिज्म चलता है। तो फिर एमएन क्यों चूजते हैं, चूज करते हैं? अब ये मत बोल देना कि एमएन इसलिए चूज करते हैं क्योंकि मैग्नीशियम को डायरेक्ट एमएन ने दिया, नहीं, कारण वो नहीं है। कारण ये है कि एमएन का वेरिएबल Oxidation स्टेट है, वो प्लस वन के केस में भी दे देगा, प्लस टू हो गया तो भी दे देगा, नहीं हुआ तो फिर नहीं भी देगा, Oxidation स्टेट का वेरिएबल इसलिए। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं क्या कि चलो ठीक है, मान लिया ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स ने दो इलेक्ट्रॉन उसको दे दिया, तो मुझे बताओ कि जो मैग्नीशियम प्लस टू पे प्लस टू चार्ज था अब तो वो न्यूट्रल हो जाएगा, और अब वो प्लस टू चार्ज कहाँ क्रिएट हो जाएगा? ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स पे ओवरऑल, हालाँकि उसमें मिनरल पे, लेकिन ओवरऑल बोल सकते हो आप ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स पे, क्योंकि मिनरल उसका as a non protein part है उस कंजुगेटेड प्रोटीन का। कौन है कंजुगेटेड प्रोटीन? खुद oxygen evolving complex conjugated protein है। तो अब ये अपना उस प्लस टू चार्ज को या फिर जो भी चार्ज उस पर क्रिएट हुआ है उसको आ, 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 मिटाने के लिए, यानी कि इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी को फुलफिल करने के लिए क्या करेगा? तो ये क्या करेगा, इसको बगल में दिखता है पानी, इसको बगल में कौन दिखता है? पानी। तो ये भाई साहब क्या करते हैं, पानी को खींच लेते हैं ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स। और ये पानी को तोड़ते हैं किसमें? H प्लस, इलेक्ट्रॉन और नेसेंट ऑक्सीजन में, और इलेक्ट्रॉन खुद अपने पास रख लेते हैं। तो इनको मिल गया इलेक्ट्रॉन, और वाटर के टूटने से दो इलेक्ट्रॉन इसको मिल भी जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन तो इनको भाई साहब को मिल गया, इलेक्ट्रॉन तो भाई साहब को मिल गया। फिर इन्होंने क्या किया, जो H प्लस था वो तो यहीं स्ट्रोमा में छोड़ दिया, दो H प्लस यहाँ छोड़ दिया, और प्लस में एक नेसेंट ऑक्सीजन छोड़ दिया। अभी नेसेंट ऑक्सीजन तो होता है जहरीला, ये नेसेंट ऑक्सीजन एक्चुअल में यहाँ नहीं रहा है, ये मैं रिएक्शन में यहाँ लिख रहा हूँ, यहीं पे है नेसेंट ऑक्सीजन, यहीं पे है। अब प्रोटॉन इधर आ गया, मैं लिख देता हूँ यहीं पे नेसेंट ऑक्सीजन यहीं पे है, यहीं पे इधर ही है, लो, इधर मैं मिटा देता हूँ, इधर नहीं है नेसेंट ऑक्सीजन, उधर ही है। तो ये नेसेंट ऑक्सीजन तो जहरीला है सेल के लिए, ये उसी ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स का या पूरे फोटोसिंथेसिस का Oxidation करा सकता है, लेकिन नहीं, ये वाटर एक बार नहीं टूटा है, ये लगातार टूट रहा है। तो जब दो मॉलिक्यूल वाटर के टूटेंगे तो ये पूरा प्रोसेस दो बार चल रहा होगा, ठीक है, वो सब तो आप पूरा कैलकुलेट कर लोगे। ओवरऑल चार प्रोटॉन यहाँ पे जमा हो जाएगा और यहाँ पे दो मॉलिक्यूल, दो नेसेंट ऑक्सीजन क्रिएट होंगे, और उन दोनों नेसेंट ऑक्सीजन को उस ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स में जो कैरोटीनॉइड पिगमेंट है, खास करके बीटा कैरोटीन, जोड़ के मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन बना देगा। और ये काम ल्यूमेन में नहीं हुआ है, ये काम स्टोमा में नहीं हुआ है, ये काम थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पर हुआ है। और थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पे भी ल्यूमेन साइड हुआ है, ना कि स्टोमा साइड। यानी कि ऑक्सीजन बनने का काम किधर हुआ है, थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में ल्यूमेन साइड, और वहां पे बन गया ऑक्सीजन, मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन। अब क्या होता है, उस पूरे कंपाउंड को बोलते हैं इपॉक्साइड। ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स के जो बीटा कैरोटीन उसके साथ जो O2 जुड़ा हुआ पूरे मॉलिक्यूल को बोलते हैं इपॉक्साइड। अब डी एपॉक्सीडेज एंजाइम होता है उसी के साथ एसोसिएटेड, O2 बनते ही वो एंजाइम एक्टिव हो जाता है और फिर O2 को कर देता है रिलीज, और वो रिलीज ल्यूमेन की तरफ नहीं करता है, वो O2 को रिलीज करता है towards the stroma. Thylakoid membrane को होते हुए O2 cross कर देगा, क्योंकि O2 non polar है, सेल मेम्ब्रेन उसको किसी प्रकार का कोई रेसिस्टेंस क्रिएट नहीं करेगी, और वो इधर से O2 इधर बाहर निकल जाएगा। <coughs> उसकी तो चर्चा हटाओ। अब O2 के बारे में आपको पता चल गया। ये पूरा प्रोसेस को मैंने क्या कर दिया, रिवाइज करा दिया। अब क्या हो रहा है इस चक्कर में, देखो यहाँ पे पूरे प्रोसेस जब एक बार चलेगा, चलो इस इसको तो मैंने यहाँ पे दो इसलिए किया ताकि आपको ये पता चले कि वो नेसेंट ऑक्सीजन नेसेंट नहीं रहता, मॉलिक्यूलर में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन जब ये प्रोसेस एक बार चलेगा तो ओवरऑल यहाँ पे चार प्रोटॉन का जमावड़ा हुआ है, जिसमें से कि ये चार प्रोटॉन मिलके एक एटीपी बनाने के लिए सफिशिएंट, क्योंकि इसमें से तीन प्रोटॉन जब क्रॉस करेंगे किसको, C F naught F one particle को, तो इस तीन प्रोटॉन में यहाँ पे एक्चुअल में प्रोटॉन का जमावड़ा हो रहा है और एक प्रोटोमोटिव फोर्स क्रिएट हो रहा है। तो जब तीन प्रोटॉन प्रोटोमोटिव फोर्स से पास करेंगे C F naught F one particle से, तो ये जो पार्ट है कौन, ये एटीपी सिंथेज एंजाइम जो है, ये एक्चुअल में क्या है, ये एटीपी सिंथेज एंजाइम है, ये एटीपी सिंथेज एंजाइम है। तो उस समय ये जो तीन प्रोटॉन पास करेंगे इसमें होगा कन्फर्मेशनल चेंज, और ये एक एडीपी और एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को अपने ऊपर जोड़ेंगे और जोड़ के कन्वर्ट कर देंगे किसमें, एक मॉलिक्यूल एटीपी में। तो ओवरऑल जब ये प्रोसेस एक बार चलेगा तो एक एटीपी बना, ओवरऑल मिला क्या आपको, एक एटीपी मिला और एक NADPH2 मिला। अब देखो NADPH2 का क्या हुआ है, रिडक्शन। एटीपी का क्या हुआ है, एक्चुअल में एटीपी का कुछ नहीं हुआ है, एडीपी का फास्फोराइलेशन। एडीपी के फास्फोराइलेशन के लिए भी एनर्जी चाहिए, NADPH2 का जो Oxidation हुआ है, सॉरी रिडक्शन हुआ है, उसके लिए भी एनर्जी चाहिए, क्योंकि आपने सीखा है फास्फोराइलेशन में भी एनर्जी कंजर्व होती है और रिडक्शन में भी एनर्जी कंजर्व होती है। तो मुझे बता NADPH2 में भी एनर्जी कंजर्व हुई है और एटीपी में भी एनर्जी कंजर्व हुई है। एनएडीपीएच2 में एनर्जी कंजर्व हुई है सीएच बॉन्ड के फॉर्म में सीएच बॉन्ड के फॉर्म में, क्योंकि ओवरऑल आपको वहाँ पे एनएडीपीएच2 एनएडीपी तो मॉलिक्यूल का शॉर्ट फॉर्म है, उसमें आपको मैंने दिखा दिया। वहाँ पे सीएच के फॉर्म में एनर्जी कंजर्व हो गई है, Oxidation रिडक्शन हुआ है, और एटीपी में पीएच बॉन्ड के फॉर्म में एनर्जी कंजर्व हो गई है। मुझे बताओ एनर्जी जो कंजर्व हुई है केमिकल बॉन्ड्स के फॉर्म में हुई है, chemical bonds PH bond CH bond के फॉर्म में एनर्जी कंजर्व हुई है, लेकिन मुझे बताना इसके लिए अल्टीमेटली एनर्जी आया कहाँ से? इसके लिए अल्टीमेटली एनर्जी आया कहाँ से? इसके लिए अल्टीमेटली एनर्जी आया कहाँ से?
सन से।
सनलाइट से, सनलाइट से।
सनलाइट।
इसका मतलब during non cyclic photophosphorylation solar light energy chemical energy में कन्वर्ट हो गई। कैसे हुई? आपके सामने डायरेक्टली नहीं होती है, कैसे भी पूरा एक मैकेनिज्म है, और इस मैकेनिज्म को साइंटिस्टों ने 100, 150, 200 साल में स्टडी करके स्टेब्लिश करके आपको पढ़ा रहे हैं। ये है नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन, ठीक है। नाउ ये सब बात तो कल भी पढ़ा चुके थे। अब मैं एक बात का बहुत बड़ा बातों का खुलासा करने जा रहा हूँ आज आपके सामने, ठीक है। और <coughs> वो बात क्या है, एक मिनट रुक जाओ, मुझे इसका स्क्रीनशॉट लेना। हम्म, तो वो बात क्या है, तो <clears throat> बात यह है कि मैं आज आपको बताने वाला हूं कि ये जो पूरा वाटर का ब्रेकिंग है इसको बोलते हैं photolysis of water. Photo photolysis of water. तो मैंने आपको कल भी बोला था इसको आप Photolysis ऑफ वाटर तो कहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि ग्लास में पानी रखा है, बोतल में पानी रखा है, सनलाइट गिरी और जो है वाटर का ब्रेकिंग हो गया, उससे प्रोटॉन निकल गया, प्रोटॉन वाटर में रह गया, और नेसेंट ऑक्सीजन उधर अलग कह रहा है कि मैं इधर जहर बना दूंगा, जहर बना दूंगा, और उधर इलेक्ट्रॉन अलग चिल्ला रहा है कि मैं फ्री इलेक्ट्रॉन हूँ और मैं एनर्जी निकाल के आग लगा दूंगा। ऐसा नहीं होता है, ठीक है। वाटर की ब्रेकिंग के लिए सोलर लाइट की जरूरत है, और विदाउट सोलर लाइट वाटर का ब्रेकिंग होगा भी नहीं। इस बात को एक्सपेरिमेंटली प्रूफ कर दिया गया, आप टेंशन ना लें, अभी मैं एक्सपेरिमेंट बताऊंगा भी सही। बिना सोलर लाइट के वाटर का ब्रेकिंग होगा भी नहीं, लेकिन ये भी सच नहीं है कि सोलर लाइट गिरा और वाटर ब्रेक हो जाए। तो फिर क्या क्या सच है? सच ये है कि वाटर का ब्रेकिंग होगा सोलर लाइट की मदद से होगा, बट इसके लिए फोटो सिस्टम टू का होना जरूरी है। क्या बोल रहा हूं मैं? इसके लिए फोटो सिस्टम टू का होना जरूरी है। ये बात भी सच नहीं है। कहना फिर सच क्या है?
कहना सच क्या है? ना ये सच है कि वाटर का ब्रेकिंग सोलर लाइट करता है डायरेक्टली, ना ये ये बात सच है कि वाटर का ब्रेकिंग विदाउट सोलर लाइट होगा, ना ही ये बात सच है कि वाटर का ब्रेकिंग सोलर लाइट को यूटिलाइज करके फोटो सिस्टम टू के प्रेजेंस में होगा। तो फिर सच क्या है? एनीवन दिमाग लगा के बताओ।
सर फोटो सिस्टम वन होना चाहिए मतलब वाटर के हाइड Photolysis के लिए क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी होगा।
अच्छा मतलब कि यानी कि तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि सोलर लाइट के प्रेजेंस में फोटो सिस्टम वन वाटर का Photolysis कराएगा।
तो उसके नहीं सर मेरे कहने का मतलब ये है कि जो Photolysis का अ, मतलब फोटो सिस्टम वन जो है उसमें इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी होती है उसी इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी को कंप्लीट करने के लिए ये Photolysis ऑफ वाटर होगा और ये पूरा प्रोसेस उसके इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी को कंप्लीट करेगा।
तो फिर स्टेटमेंट बताओ ना, सही स्टेटमेंट क्या है? मैंने जो तीन स्टेटमेंट को गलत बताया, आप एक कोई ऐसा स्टेटमेंट दो उसी टाइप का जो स्टेटमेंट सही हो। हम्म हम्म चलिए स्टेटमेंट ये है, ये स्टेटमेंट दे नहीं पाई है लेकिन भाव वही है।
सर स्टेटमेंट नहीं पता।
स्टेटमेंट ये है कि वाटर का Photolysis सनलाइट को यूटिलाइज करा के होगा in presence of photosystem two and one both, in presence of photosystem two and one both, दोनों का होना जरूरी है तभी होगा वाटर का Photolysis, और दोनों साइमल्टेनियस वर्क कर रहे होंगे तभी होगा वाटर का Photolysis. और इस बात को, ये जो अभी मैं बोल रहा हूं कि दोनों का साइमल्टेनियस होना जरूरी है तभी होगा वाटर का Photolysis, इस बात को एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किया है एमरसन एंड अर्नोल्ड ने, और ये एनसीईआरटी में नहीं दे रखा है। सुना कान खोल के मैं क्या कह रहा हूँ, ये जो एनसीईआरटी मार्केट मंडी मंडी में बोलते हैं कि मैं एनसीईआरटी टीचर हूँ, मैं एनसीईआरटी पढ़ाता हूँ, मेरे बच्चे मेडिकल कॉलेज में हैं, यहाँ है वहाँ है। अरे तुम्हारे पढ़ाने से बच्चे मेडिकल कॉलेज में नहीं है, वो कहीं और भी पढ़ते हैं, पता करो जाकर बाहर, ठीक है। ये हवा हवाई बातें बंद कीजिए। मैं आपको बता रहा हूँ कि एनसीईआरटी में नहीं है एमरसन अर्नोल्ड एक्सपेरिमेंट, लेकिन एग्जाम में 2016 में आया और एग्जाम में आंसर गया, आंसर क्या गया सुन लो कान खोल के। आंसर ऑप्शन जो था, ऑप्शन ये वाला करेक्ट था, करेक्ट स्टेटमेंट पूछा था एमरसन अर्नोल्ड एक्सपेरिमेंट से क्या पता चलता है, करेक्ट स्टेटमेंट बताइए। आंसर ये था कि ये पता चलता है कि फोटो सिस्टम वन और टू साइमल्टेनियस वर्क करते हैं।
वन और टू साइमल्टेनियस वर्क करते हैं। और ये लाइन भी डायरेक्टली एनसीईआरटी में कहीं नहीं लिखा हुआ है। एनसीईआरटी आपके सामने है। एमरसन अर्नोल्ड का नाम तक कहीं नहीं लिखा हुआ है एनसीईआरटी आपके सामने। मतलब ये एक्सपेरिमेंट का कोई ज़िक्र नहीं है। मैं तो अभी पढ़ाऊँगा अभी सही। लेकिन अब आपको, अभी मैं एमरसन अर्नोल्ड पढ़ाया नहीं हूँ, लेकिन आपको भी इतना पता चल चुका होगा, यस सर, अगर दोनों एक साथ वर्क नहीं करेगा तो शायद ये पूरा प्रोसेस ही नहीं चलेगा। चलो इस बात को तो मैं एक्सपेरिमेंट से बताऊँगा, अभी एमरसन अर्नोल्ड का भी एक्सपेरिमेंट बताऊँगा। उससे पहले मैं एक दूसरा एक्सपेरिमेंट बताऊँगा, और वह है रॉबर्ट हिल का। और आपने सुना भी होगा रॉबर्ट हिल साहब का एक्सपेरिमेंट। मैं आपको बताता हूँ कि उन्होंने क्या किया था। हिल्स रिएजेंट नाम वगैरह तो सुना होगा शायद आपने। चलो बताओ, किसी ने अगर सुना हो तो बताओ कि रॉबर्ट हिल साहब का एक्सपेरिमेंट क्या कहता है, क्या है। अगर किसी ने सुना हो तो बता दो। हम्म जल्दी से। रॉबर्ट हिल साहब का एक्सपेरिमेंट क्या कहता है, क्या है ये एक्सपेरिमेंट? किसी ने नहीं सुना? चलो सुनो, मैं सुनाता हूँ। रॉबर्ट हिल साहब का experiment, Hill's experiment, popularly known as Hill's experiment. सुनना ध्यान से, इन्होंने क्या किया। इन्होंने एक प्लांट लिया था एस्टेलेरिया। कौन सा प्लांट लिया था? एस्टेलेरिया प्लांट। इन्होंने क्या किया, एस्टेलेरिया प्लांट के क्लोरोप्लास्ट को निकाल लिया, खास करके क्लोरोप्लास्ट कंटेनिंग सेल को आइसोलेट कर लिया और उससे क्लोरोप्लास्ट को एक्सट्रैक्ट कर लिया, बड़ी मेहनत से कर लिया। अब इन्होंने क्या किया, एक चैम्बर लिया, एक टब टाइप का एक चैम्बर लिया, ठीक है। उसमें उन्होंने डाला क्या, पानी। क्या डाला उसमें उन्होंने? पानी, ठीक है, पानी डाला। और पानी डालने के बाद उसमें उन्होंने कुछ खास प्रकार के रिएजेंट डाले, और वो रिएजेंट क्या था? वो रिएजेंट था NADP, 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 NADP या फेरिसाइनाइड, फेरिसाइनाइड। और उन्होंने ये फेरिसाइनाइड एनएडीपी इसलिए डाला था, उनको पता करना था कि वाटर का Oxidation होता है या नहीं होता है। अच्छा, ये क्या वाटर है, वाटर का Oxidation होता है या नहीं होता है, उनको ये पता करना था कि वाटर का Oxidation होता है या नहीं होता है। और ये वाटर का Oxidation सोलर लाइट की प्रेजेंस में होता है या एब्सेंस में होता है, उनको ये पता करना था। फिर उनको ये भी पता करना था कि सोलर लाइट ही केवल सफिशियंट है या फिर फोटो सिस्टम वन जरूरी है या टू जरूरी है या दोनों जरूरी है। तो दोनों जरूरी है। ये बात तो बता दे रहे हैं कौन, रॉबर्ट हिल्स ही, लेकिन दोनों साइमल्टेनियस जरूरी है, यह बात बता देंगे अभी उधर एमरसन अर्नोल्ड अभी आ जाएगा उनका भी, रुक जाओ। तो <clears throat> इन्होंने क्या किया है, एनएडीपी डाला है, एनएडीपी या फेरिसाइनाइड दोनों सेम वर्क करेगा। ये दोनों क्या काम करते हैं, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन एक्सेप्टर की तरह एक्ट करते हैं।
वाटर का जब Oxidation होगा तो ये NADPH2 बन जाएगा तो पता चल जाएगा कि वाटर का Oxidation हुआ है। तो इन्होंने क्या किया, एक्सपेरिमेंटल सेटअप में इस टाइप का सेटअप लिया, पानी डाला और उसमें उन्होंने इस टाइप का रिएजेंट डाले जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर की तरह कर सकते हैं। इसको उन्होंने नाम दिया हिल्स रिएजेंट, एग्ज़ाम में आता भी सही है, हिल्स रिएजेंट, ठीक है। फिर उन्होंने क्या किया, लैब में बल्ब लगाया। अच्छा, अब आप बोलोगे कि सर बल्ब बल्ब लगाने से, बल्ब के लाइट से तो फोटोसिंथेसिस नहीं होता है। चलो मुझे बताओ, मैं कह रहा हूं कि बल्ब लगाने से फोटोसिंथेसिस होगा या नहीं होगा? ये सर नो में जवाब दो। बल्ब लगाने से फोटोसिंथेसिस होगा या नहीं होगा? ये सर नो में जवाब दो।
नहीं होगा।
नहीं होगा।
नो।
तो अगर आप ऐसा कह रहे हैं कि बल्ब लगाने से फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो आपका जवाब है गलत। तो क्या आप फिर हो रट्टू तो, तो है। उस दिन मैंने आपको कहा था कि हमारे कमरे में जो बल्ब लगा हुआ है उससे फोटोसिंथेसिस नहीं होता है, और आपने वही चीजों को रख लिया। क्योंकि हमारे कमरे और आपके कमरे में भी, अब भी आप भी जहाँ बैठे होंगे और हम भी जहाँ बैठे होंगे, हर जगह एलईडी बल्ब लगा हुआ है। और ये आज से नहीं, पिछले पांच साल से हर किसी के कमरे में एलईडी बल्ब ही लगा रहता है, ठीक है। मैं ये किस बल्ब की बात कर रहा हूँ पता है? ये एक्चुअल में जब हम लोग बचपन में थे और हमारे पापा लोग के जमाने में जो बल्ब जलता था, याद करो लाल वाला बल्ब याद आया? अभी भी शायद आपके घर में किसी कमरे में शायद गलती से लगाओ जिसमें इलेक्ट्रिसिटी बिल ज्यादा आता है। अरे लाल टाइप का जो बल्ब होता है, पीला लाल जो, अरे बल्ब जिसमें फिलामेंटस बल्ब जो होता है, एलईडी बल्ब नहीं, फिलामेंटस बल्ब, अब तो पता चल गया होगा, उससे फोटोसिंथेसिस होता है, क्योंकि उसकी जो सनलाइट की क्वालिटी और क्वांटिटी, मतलब कि वेवलेंथ इंटेंसिटी, दोनों ही सोलर लाइट से मैच करती है। और इसीलिए साइंटिस्ट जब लैब में सोलर लाइट पे डिपेंडेंट नहीं होते हैं। ऐसा थोड़ी है कि वेट करेंगे गर्मी के दिनों में ही एक्सपेरिमेंट करेंगे, ठंडी में तो धूप ही लेट से आएगी, बरसात में धूप ही नहीं उगेगी, तो क्या बरसात और ठंडी में काम ही नहीं करेंगे साइंटिस्ट लैब में? हैं, क्या करेंगे? स्टूडेंट गया है वहां पे पीएचडी करने के लिए, स्टूडेंट गया है वहां पे एमएससी का एक्सपेरिमेंट करने के लिए, वेट करेगा बरसात निकल जाए ठंडी निकल जाए तब फोटोसिंथेसिस का एक्सपेरिमेंट करेंगे, हैं? वेट करेगा? नहीं करेगा ना। सोलर लाइट सॉरी बल्ब जला के काम करते हैं, क्योंकि उनकी सारी इंटेंसिटी और क्वालिटी वगैरह मैच कर जाती है, ठीक है। ये एलईडी से नहीं होगा, या मरकरी से नहीं होगा, इन सबसे नहीं होगा, ठीक है, उससे हो जाएगा। तो उन्होंने क्या किया, सेटअप लगा दिया, बल्ब लगा दिया, ठीक है। सोलर लाइट भी आ रही है, वाटर है, एनएडीपी है। सबसे पहले उन्होंने क्या किया, सुना ध्यान से, सबसे पहले उन्होंने क्या किया, पहला सेटअप में बस इतना ही चीज रखा। तो पहला नंबर सेटअप और उसमें रिजल्ट। चलिए आप लोग बताएंगे रिजल्ट, मैं नहीं बताऊंगा। पहला नंबर सेटअप यही था। पहला नंबर सेटअप क्या था, उन्होंने बल्ब लगाया, वाटर रखा और हिल्स रिएजेंट डाला। मुझे बताओ वाटर का Oxidation हुआ होगा या नहीं हुआ होगा, दिमाग लगा के बताओ।
हुआ होगा।
हुआ होगा सर।
चलिए, दो लोगों ने जवाब दिया, बाकी लोग उसने बोला नहीं हुआ।
नहीं होगा सर। नहीं होगा।
चलिए, दूसरा दूसरा एक्सपेरिमेंट में उन्होंने क्या किया, इस बार उन्होंने इसी के अंदर ही स्टेलेरिया प्लांट जो उन्होंने जिसका क्लोरोप्लास्ट निकाल के लाया था, इससे उन्होंने क्या किया, एस्ट्रोमा लेमिली डाला। क्या डाला? उससे निकाल लिया, एस्ट्रोमा लेमिली को एक्सट्रैक्ट कर लिया क्लोरोप्लास्ट से, एस्ट्रोमा लेमिली यानी कि स्ट्रोमा थाइलेकॉइड तो निकाल के इसमें बिखेर दिया, डाल दिया, ठीक है, इसी में डाल दिया। अब बताओ वाटर का Oxidation हुआ होगा या नहीं हुआ होगा?
नहीं हुआ होगा सर।
नहीं होगा।
बाकी सभी लोग बोल रहे हैं नहीं नहीं हुआ।
नहीं हुआ।
तीसरा, सही गलत बाद में डिसाइड करेंगे, अभी आप जवाब देते चलो। तीसरा बार में उन्होंने क्या किया, ये हटाया, ये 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 जो है, ये इसको हटाया, ठीक है, मतलब कि नया चैम्बर बनाया, हटाया क्या, नया चैम्बर अलग अलग टाइप का लिया था, ठीक है। इस बार उन्होंने क्या किया, एकदम कैरेटिनाइड पिगमेंट अलग डाल दिया, क्लोरोफिल पिगमेंट अलग डाल दिया, सारे पिगमेंट हम अलग अलग करके इसमें बिखेर दिए। मतलब फोटो सिस्टम से भी पिगमेंट को आइसोलेट करके individual individual carotenoid, chlorophyll pigment वगैरह डाल दिया तीसरा एक्सपेरिमेंट में। हाँ बताओ, वाटर का Oxidation हुआ होगा या नहीं हुआ होगा?
नहीं हुआ होगा सर।
नहीं हुआ होगा।
नहीं होगा सर।
नहीं हुआ।
बाकी देख लेते हैं, आप लोग जवाब देते रहिए। चौथा बार में उन्होंने क्या किया, इस बार उन्होंने क्या किया, उसी स्टेलेरिया प्लांट के क्लोरोप्लास्ट से इस बार उन्होंने इंट्राग्रेनम थाइलेकॉइड, इंट्राग्रेनम थाइलेकॉइड को लिया और इसमें डाल दिया। बताओ इस बार वाटर का Oxidation हुआ होगा या नहीं हुआ होगा?
होगा सर।
हुआ होगा सर।
हुआ होगा।
अच्छा हुआ होगा।
हुआ।
पांचवी बार उन्होंने क्या किया, सब कुछ सेम रहने दिया, बल्ब को बुझा दिया। एक्सपेरिमेंट सॉरी वाटर का Oxidation हुआ होगा कि नहीं हुआ होगा?
नहीं होगा सर।
नहीं होगा सर।
अब मैं आपको बता रहा हूं, अब मैं आपको बता रहा हूं कि आपका आंसर कुछ कुछ सही भी है, कुछ कुछ गलत भी है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि क्या क्या हुआ था और क्या क्या नहीं हुआ था। पांच एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया और यहीं से पता चल गया कि वाटर का Oxidation एक्चुअल में Photolysis है, और यहीं से पता चल गया कि दोनों का होना जरूरी है, फोटो सिस्टम वन का भी होना जरूरी है और फोटो सिस्टम टू का भी होना जरूरी है। हाँ, ये बात एमरसन अर्नोल्ड से पता चला कि फोटो सिस्टम वन और टू का साइमल्टेनियस होना जरूरी है, साइमल्टेनियस होना जरूरी है, ये बात एमरसन अर्नोल्ड से पता चला। और दोनों का होना जरूरी है, ये दोनों अलग बातें हैं कि साइमल दो, दोनों हैं और दोनों काम साइमल्टेनियसली नहीं कर रहे हैं, तब तो, तो भी नहीं चलेगा, वाटर का Oxidation नहीं होगा, प्रोसेस नहीं चलेगा। ये बात एमरसन अर्नोल्ड से पता चलता है। और दोनों का होना जरूरी है, दोनों पिगमेंट होंगे तभी वाटर का Photolysis होगा, ये बात पता चलता है किससे, हिल्स एक्सपेरिमेंट से। चलिए मैं एक एक करके सारे स्टेप का मैं आंसर बताता हूँ। पहली बार में उन्होंने क्या किया था? पहली बार में उन्होंने इस पानी में कुछ भी नहीं डाला था, बस पानी था और हिल्स रिएजेंट था और सोलर लाइट जला हुआ, मतलब कि बल्ब जला हुआ था, ठीक है? बल्ब जला हुआ था, मतलब सोलर लाइट के जैसा ही बल्ब वहां पे सब कुछ दे रहा था, वो जला हुआ था। और बच्चों मैं आपको बता दूं, पहले केस में वाटर का Oxidation नहीं हुआ था। क्यों नहीं हुआ था, कारण भी सुनते चलिए। क्योंकि उन्होंने एक्सप्लेन किया, क्योंकि इस समय वाटर से जो एक्चुअल में वाटर को जो तोड़ता है वो ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स है। बाद में पता चली गया, एक्सपेरिमेंट आ गया, तो उनको पता चला कि इस समय कुछ नहीं हुआ, इसका मतलब वाटर को ऑक्सीडाइज करने वाला एक्चुअल में एनएडीपी नहीं है, वाटर को ऑक्सीडाइज एनएडीपी नहीं करता है। हाँ, वाटर जब ऑक्सीडाइज हो जाएगा तो उसका इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन एनएडीपी ले लेगा, लेकिन वाटर को डायरेक्टली एनएडीपी ऑक्सीडाइज करता ही नहीं है, नहीं तो वो हो जाता है ना एनएडीपी रिड्यूस, रिड्यूस वो तो मिला ही थे उन्होंने, उसमें नहीं हुआ। दूसरी बार में उन्होंने क्या किया, स्टेलेरिया से केवल क्या निकाल के डाला है उसमें, ए, ए, मिला के डाला स्ट्रोमा लेमिली, यानी कि इंटरग्रेनम थैलेकॉइड। मुझे बताओ इंटरग्रेनम थैलेकॉइड में कौन सा फोटो सिस्टम होता है? इंटरग्रेनम में कौन सा फोटो सिस्टम होता है? जल्दी बोलो, अरे जल्दी बोलो। हाँ,
P S two.
इंटरग्रेनम में पीएस टू है?
P S one.
अच्छा, टू आंसर नहीं होगा तो वन तो होना ही है ना। बहुत लोग क्या पढ़ते हैं पता नहीं, मत पढ़ो ना यार, जाके उधर मारो मंडी में मुंह मारो सब लोग, तुम सब कुछ ना होना जाना है, ऐसे रटते रहोगे जीवन भर। जब तुम्हें यही नहीं पता है, उस दिन ट्रिक बता दिया, फोटो सिस्टम वन में जो है वन हमेशा फ्री रहेगा और फ्री लोग अपने हिसाब से काम करते हैं, ट्रिक भी बताया था, उसमें वन होगा, दबाव में नहीं रहेगा, वो नॉन अप्रेस्ड रीजन है। बाकी तो बाकी को तो सांप सूंघ गया है, एक जो जवाब दे रहे हैं वो भी गलत ही जवाब दे रहे हैं। अरे तुम लोग पढ़ते तो हो नहीं, आज तक पढ़े हुए नहीं, हकीकत तो यही है। हाँ, दूसरा एक्सपेरिमेंट उन्होंने स्टेलेरिया का क्या लिया, इंटरग्रेनम थैलेकॉइड, यानी कि स्ट्रोमा लेमिली, उसमें केवल फोटो सिस्टम वन था, सोलर लाइट भी था, फोटो सिस्टम वन भी था। फोटो सिस्टम वन मतलब ग्रुप ऑफ पिगमेंट्स, लेकिन फिर भी वाटर का Oxidation नहीं हुआ। इससे पता चला कि केवल फोटो सिस्टम वन के होने से वाटर का Oxidation नहीं होने वाला है। फिर तीसरे एक्सपेरिमेंट में उन्होंने क्या किया, सोचा कि फोटो सिस्टम वन में आ, क्या पता वो कैरोटीनाइड नहीं हो, क्या पता वो चीज नहीं हो जो चीज फोटो सिस्टम में। इस बार उन्होंने अलग अलग करके सारे मॉलिक्यूल क्लोरोफिल के डाले, अलग अलग वैरायटी के और कैरोटीनाइड के, लेकिन इंडिविजुअली बिखेर दिया उस पानी में, फिर भी नहीं हुआ। यानी कि इससे ये पता चला कि ये सारे पिगमेंट के आ जाने से ऐसा नहीं है कि वाटर का Oxidation हो जाएगा, वो एक प्रॉपर मैनर में वर्क करें तब होगा।
तो फिर नहीं हुआ। चौथे बार में उन्होंने क्या किया, लिया एस्ट्रो इंटरग्रेनम थैलेक्वाइड। उसमें इंटरग्रेनम थैलेक्वाइड में फोटोसिस्टम वन भी था, टू भी था, फोटोसिस्टम टू स्पेसिफिक मैनर में एसोसिएटेड पिगमेंट्स का ग्रुप था, वन का भी स्पेसिफिक मैनर में एसोसिएटेड पिगमेंट्स का ग्रुप था, और दोनों स्पेसिफिक मैनर में अरेंज थे थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन में। और इस बार हुआ क्या, इस बार हुआ वाटर का Oxidation. कैसे पता चला? ओ टू भी इवॉल्व हुआ उसमें, क्योंकि वाटर का Oxidation हुआ होगा, फिर उसमें नेसेंट ऑक्सीजन बना होगा, और जो स्ट्रोमा लैमेली के, सॉरी इंटरग्रेनम थैलेक्वाइड के फोटोसिस्टम टू के ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स होंगे उसको O2 में कन्वर्ट भी किए होंगे। और यहाँ पे स्ट्रोमा नाम का तो कोई चीज है नहीं, जब हमने थैलेक्वाइड ही डाला है डायरेक्ट तो स्ट्रोमा के नाम पे पानी ही है, उसमें बबल्स बनता हुआ दिखा, O2 भी रिलीज हुआ, और दूसरा एनएडीपी कन्वर्ट हो गया एनएडीपीएच टू में। ऐसा ही फेरे, फेरिसाइनाइड भी रिड्यूस्ड फेरिसाइनाइड में कन्वर्ट हो गया, बाद में मिला तो पता चला कि वाटर का Oxidation हुआ, इसी से पता चला वाटर का Oxidation हुआ। फिर पांचवी बार उन्होंने सब कुछ सेम रखा, बल्ब बंद कर दिया, बल्ब बंद किया तो नहीं हुआ। तो इससे उनको क्या पता चला कि बल्ब बंद करने से सोलर लाइट जब नहीं आई तो वाटर का Oxidation क्यों रुक गया भाई? जब हमने डाला है फोटोसिस्टम टू वन का पूरा ग्रुप एकदम इंट्राग्रेनम थैलेक्वाइड डाला है, तो पता चला एक्चुअल में वाटर के Oxidation होने के लिए फोटो सिस्टम का केवल होना जरूरी नहीं है। फोटो सिस्टम तो दोनों हो ही हो, सोलर लाइट भी हो, क्योंकि सोलर लाइट फोटो सिस्टम टू पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी क्रिएट कराता है, वन पे भी कराता है। तो वन पे जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी क्रिएट होती है, तो वन पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी क्रिएट होने से उसको फोटो सिस्टम टू का इलेक्ट्रॉन तुरंत मिल जाता है। लेकिन टू पे जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी क्रिएट होती है उसको कोई दूसरा इलेक्ट्रॉन देने वाला है ही नहीं सिवाय वाटर के। इसी वजह से वाटर का Oxidation होता है, यानी कि वाटर के ब्रेकिंग के लिए सोलर लाइट का भी होना जरूरी है, इसलिए पांचवे में नहीं हुआ था क्या वाटर का ब्रेकिंग। तो यहाँ से पता चला वाटर के ब्रेकिंग के लिए सोलर लाइट जरूरी है, that's why it is called as photolysis of water. अब बोलो क्यों बोला Photolysis ऑफ वाटर समझ में आया? ये फाइनली हिल्स रिएजेंट से, हिल्स एक्सपेरिमेंट से ही पता चला। और हिल्स एक्सपेरिमेंट की सारी बातें सीक्वेंस में आपके नोट्स में लिखी हुई है, अगर स्क्रीनशॉट लेना ले लो जल्दी से, सारी बातें आपके नोट्स में सीक्वेंस में लिखी हुई है। ये रहा। हम्म, ये देखो, आज आप क्या करोगे, <clears throat> अभी अभी अगला मीटिंग में तो और भी बातें करेंगे, ये सब पूरा पढ़ लोगे, ये सब तो हालाँकि कल ही मैं पढ़ा चुका था, अभी मुझे हिल्स वाला पढ़ाना था, ये रहा हिल्स वाला। अच्छा जेड स्कीम अभी बता दूँगा, रुक जाओ, पहले हिल्स तो पढ़ लो। हम्म, ये रॉबर्ट हिल्स स्टेलेरिया प्लांट पे किया था उन्होंने। एक्सपेरिमेंट वन नतीजा क्या हुआ आपके सामने, एक्सपेरिमेंट टू नतीजा क्या हुआ आपके सामने, एक्सपेरिमेंट थ्री नतीजा क्या हुआ आपके सामने, एक्सपेरिमेंट फोर नतीजा क्या हुआ आपके सामने, और एक्सपेरिमेंट फोर से क्या हुआ वो पूरा कंक्लूजन आपके सामने, और एक्सपेरिमेंट फाइव में फिर क्या हुआ ये आपके सामने, और फिर एक्सपेरिमेंट फाइव से फोर से सॉरी फोर से कुछ कंक्लूजन निकला, उस कंक्लूजन के बारे में अभी मैं अगले मीटिंग में आपसे बात करूँगा और उससे रिलेटेड दो क्वेश्चन कराऊँगा आपको, फिर हम आपको जेड स्कीम भी बता देंगे, ठीक है। डाउट अगले मीटिंग में लेते हैं, यहाँ तक पढ़ लीजिए जल्दी से।